नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कल 21 तारीख को जो है कौन से कौन से सब्जेक्ट का परीक्षा होगा पहले और दूसरे पाली में। तो आप जो है हमारे इस सीरीज़ के साथ जो है हमेशा बने रहिएगा। आप सभी को जो है 7 से 8 बजे के बीच एक वीडियो मिलेगा जिसमें ये बताया जाएगा हर रोज़ शाम को कि कल जो है कौन से सब्जेक्ट की परीक्षाएँ जो है होने वाली है, किस सिटिंग में होने वाली है। और आज जो है जीएस का पूर्ण रूप से परीक्षा समाप्त हो चुका है। A B C D group का जो है जीएस का परीक्षा समाप्त हो चुका है। इसमें काफ़ी अच्छे सवाल जो है पूछे गए थे, जो सवाल हमने आपको Guess करवाए थे वो सारे सवाल जो है आ चुके हैं। अब ऑनर्स पेपर के लिए बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि आप हमें Guess करवा के यूट्यूब पे वीडियो बना करके बता दीजिए। तो देखिए, हमारे पास केवल 3 स्लॉट होता है पूरे 24 घंटे में। नोटिफिकेशन का स्लॉट 3 ही होता है। अगर हम एक दिन में 3 वीडियो अपलोड करते हैं तो आप सभी के पास जो है किसी 3 ऑनर्स का ही पेपर जा पाएगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसी के लिए हमने आप सभी के लिए जो है वीवीआई क्वेश्चन बना रखा है। आप हमारे वेबसाइट से जा कर के उसको परचेस कर सकते हैं। और एक महत्वपूर्ण बात, अपने सब्जेक्ट का Question Bank बिना देखे हुए एग्जामिनेशन देने नहीं जाएंगे। पिछले 5 साल का जो आपका क्वेश्चन आया है उसी से एनालाइज करके हम लोगों ने जो वीवीआई क्वेश्चन आपका तैयार किया है कि किस क्वेश्चन का प्रोबेबिलिटी है कि इस साल पूछा जा सकता है। उसी के बेसिस पे हमने जो वेबसाइट पे वीवीआई क्वेश्चन लगा रखा है बीए वालों का और B.COM वालों का, उन सभी को जो है देखने को मिलेगा वीवीआई क्वेश्चन में कुछ टॉप 10 क्वेश्चन जो कि आपके एग्जामिनेशन में पूछ सक पूछे जा सकते हैं। अभी जो है B.COM वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो लोग तो वो परचेस कर ही लीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण है वो वीवीआई क्वेश्चन जो कि आपके एग्जामिनेशन में आएगा। जो भी थ्योरी लिखते हैं उनको तो बिल्कुल मैं दावे के साथ कह सकता हूँ 80% चांसेस हैं कि क्वेश्चन आपके टकरा जाएंगे जो क्वेश्चन हमने वीवीआई के लिए बताए। बीए वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनको मैं 70 टू 75% के बीच में रखना चाहूँगा। जो हमने वीवीआई बनाया है उसमें से क्वेश्चन आपका एग्जामिनेशन में लड़ जाएगा। आप क्या करिए, वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा प्रोसेस बताया हुआ है। हमारे वेबसाइट पर जाकर के ऐड टू कार्ट करके, व्यू टू कार्ट करके, शॉप नाउ कूपन कोड लगाते हुए जो है अपना डिटेल्स भरते हुए पेमेंट करेंगे, आपके मेल आईडी पे जो पीडीएफ फॉर्मेट में वीवीआई क्वेश्चन जो पहुंच जाएगा। साथ ही अपने सब्जेक्ट का Question Bank भी आप परचेस कर सकते हैं और Guess पेपर भी परचेस कर सकते हैं जो हमारे वेबसाइट के ऊपर लगा हुआ है। इससे जो है सवाल आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं कौन से सब्जेक्ट का कल जो है परीक्षा है। ठीक है, कल ए ग्रुप और बी ग्रुप का परीक्षा होगा, जनरल वालों का भी परीक्षा का हम अंत में बात कर लेंगे। तो कल पहले पाली में ए ग्रुप की ऑनर्स पेपर फिफ्थ की परीक्षा होगी 21 तारीख को। ए ग्रुप में कौन सा कौन सा ऑनर्स पेपर आ रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जूलॉजी, साइकोलॉजी, हिंदी, सोशियोलॉजी, उर्दू और इलेक्ट्रॉनिक्स। इन सभी का कल जो है पहले पाली में सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर के 12 बजे तक जो है फिफ्थ ऑनर्स पेपर का परीक्षा चलेगा।
वहीं हम अगर दूसरे पाली की बात करते हैं दोपहर एक बजे से चार बजे, तो बी ग्रुप की जो है कल दूसरे पाली में परीक्षाएं ली जाएंगी, जिसमें कि physics, home science, economics, geography, English का ऑनर्स पेपर फाइव का कल परीक्षा होगा। और आप जो है किसी भी ऑनर्स पेपर का अगर परीक्षा छोड़ते हैं तो आपको एक साल बैक होना पड़ेगा। इसीलिए आप लोग कृपया करके हर एक परीक्षा में जाइए, कुछ ना कुछ ज़रूर लिख के आइए और जितना बन पड़ता है पन्ना भरिए और हर सवाल का जो है जवाब दीजिए। ग्रुप पे आप ध्यान देंगे, आपके क्वेश्चन पेपर के ऊपर क्लियरली इंस्ट्रक्शंस मेंशन होता है कि आपको किस ग्रुप से कितना क्वेश्चन बनाना है। अगर आपके क्वेश्चन पेपर में ग्रुप बने हुए हैं उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन अगर पूछे गए हैं तो आप इंस्ट्रक्शन जरूर पढ़ेंगे। निर्देश जो क्वेश्चन पेपर पे पहले पन्ने पे छपा हुआ होता है और पेपर आईडी वगैरह जो सही सही भरेंगे ओएमआर शीट के ऊपर। ओएमआर शीट का वीडियो भी हमारे चैनल के ऊपर अपलोड किया गया हुआ है। तो ये सारा जो चीज़ है वो आप ज़रूर से ज़रूर करेंगे। अपने सब्जेक्ट का Question Bank ज़रूर देखेंगे, पिछले फाइव ईयर के क्वेश्चन देख जाएंगे। साथ ही आप जो है वीवीआई क्वेश्चन अपने सब्जेक्ट का परचेस करेंगे और वो भी जो है आप देख लीजिएगा। Guess पेपर अगर नहीं लिए हैं अभी तक तो Guess पेपर भी हमारे वेबसाइट पे उपलब्ध है। शॉप नाउ कूपन कोड लगाना नहीं भूलेंगे। तो कल जो है पहले पाली में ए ऑनर्स ग्रुप का परीक्षा होगा और दूसरे पाली में बी ऑनर्स ग्रुप का परीक्षा होगा, जो कि ऑनर्स पेपर फिफ्थ का परीक्षा आप सभी का कल चलेगा। इसके अलावा किसी भी प्रकार का कन्फ्यूज़न हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम बात करते हैं जनरल वालों का। तो जनरल जो भी पास कोर्स ले रखे होंगे, ये ऑनर्स वालों के लिए मेन नहीं है, जो पास कोर्स वाले स्टूडेंट है उनके लिए मेन है। तो कल 21 तारीख को पहले पाली में पॉलिटिकल साइंस पेपर थ्री का परीक्षा, फिजिक्स पेपर थ्री का परीक्षा, जो कि सुबह नौ बजे से लेकर दोपहर बारह बजे तक चलेगा। वहीं दूसरे पाली में जो है इक्कीस तारीख को दोपहर एक बजे से चार बजे तक जो परीक्षा चलेगा वो है कॉमर्स पेपर सेवन, फिर जो है फिलोसफी पेपर थ्री, इनका जो है कल परीक्षा होगा पहले और दूसरे पाली में जनरल वालों का। बाकी ऑनर्स वालों का जो डेट शीट है ये ऊपर वाला है। ये जनरल उसको बोलते हैं जिनका सारा सब्जेक्ट कॉमन होता है, ठीक है। लेकिन ऑनर्स वालों का जो ऑनर्स आपने पार्ट वन में लिया होगा वो पार्ट थ्री में आकर के चार ऑनर्स पेपर बन जाता है, जो कि आपका मेन ऑनर्स पेपर हो जाता है। हिस्ट्री ऑनर्स जिन्होंने लिया होगा तो उनका पार्ट थ्री में टोटल पेपर चारों जो होगा वो हिस्ट्री ऑनर्स का ही होगा। इसके अलावा किसी भी प्रकार का आपको कोई पेपर नहीं पढ़ना है, ठीक है। या जो कॉमर्स में अकाउंट्स ऑनर्स वाले होंगे उनका अकाउंट्स का ही पेपर होगा, बस सब्जेक्ट का नाम थोड़ा उसमें अलग होगा, लेकिन अकाउंट्स का ही चारों रिलेटेड पेपर होगा, जिसमें कि पांच आपसे जो थ्योरी क्वेश्चन पूछा जाएगा और पांच न्यूमेरिकल सॉल्विंग क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। ऑल द बेस्ट। आप लोग जो अपना पढ़ाई करिए, मैथमेटिक्स ऑनर्स के भी जितने स्टूडेंट होंगे वो सब भी वीवीआई क्वेश्चन परचेस कर लीजिएगा। वेबसाइट पे एक एक वीवीआई लगा हुआ है, बस b.sc के कुछ सब्जेक्ट के वीवीआई हमने नहीं लिए लगाए हैं क्योंकि हमने उसके ऊपर चांस नहीं लिया। लाइक केमिस्ट्री, फिजिक्स के ऊपर हमने चांस नहीं लिया है, उसके बाद जूलॉजी के ऊपर भी हमने चांस नहीं लिया है। तो आप लोग जो है।
जिनका भी लगा हुआ है वो आप जो है Question Bank परचेस करें, as well as VVI question भी परचेस करें। Question Bank से भी अगर आप पढ़ के जाते हैं तो आपका क्वेश्चन टकराएगा ही टकराएगा। बस आपको क्या करना है, पाँच साल में एनालाइज कर लीजिए कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा बार रिपीट हुआ है या उसी तरीके का मिलता जुलता क्वेश्चन कितनी बार आया है, बस यही है, इसके अलावा कुछ नहीं। और इस इस बार मुझे जहाँ तक के लगता है शब्दों में हेर फेर रह सकता है आपके क्वेश्चन में, इसलिए आप जो है क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के ही आंसर करेंगे। ऑल द बेस्ट, फिर मिलेंगे कल के अगले वीडियो में और बताएंगे कि अगले दिन जो है कौन से सब्जेक्ट का परीक्षा होने वाला है। धन्यवाद।